Hello friends, welcome to my channel taste with Sapna. मैं हूं सपना अग्रवाल। आज हम बनाने जा रहे हैं इजी एंड हेल्दी स्नैक्स। जी हाँ, इजी एंड हेल्दी स्नैक्स। आज हम बनाने जा रहे हैं गेहूं के आटे और मूंग दाल से खस्ता और करारी लेयर वाली मठरी। तो चलिए चलते हैं किचन की तरफ। मूंग दाल की मठरी बनाने के लिए मैंने यहाँ पर 1 कप मूंग की दाल ली है, जिसे मैंने 2 घंटे के लिए भिगा दिया था। ये बिल्कुल सॉफ्ट हो चुकी है। आप चाहे तो इसे ओवरनाइट भी सॉफ्ट कर सकते हैं। अब इसे ग्राइंडर में थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी में डालकर हम पीस लेंगे। पीसते वक्त हमें पानी का यूज बिल्कुल भी नहीं करना है। ये देखिए, ये हमारी दाल पिस चुकी है। हमें अपनी दाल को इस फॉर्म में ही रखना है। ये ना ज़्यादा पतली है और ना ही ज़्यादा मोटी है। अब एक बर्तन में हम 1 कप गेहूं का आटा लेंगे। आप चाहे तो यहाँ मैदा भी ले सकते हैं। इसमें हम 3/4 चम्मच नमक डालेंगे और 1 चम्मच अजवाइन डालेंगे, जिसे हम हाथों से मसल के डालेंगे। अजवाइन से इसमें बहुत अच्छा ही टेस्ट आता है। और 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर डालेंगे और इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें 2 चम्मच तेल डालेंगे। आप चाहे तो यहाँ घी भी डाल सकते हैं। इससे ना इसके अंदर बहुत अच्छा ही टेस्ट आता है और ये खस्ता और करारी बनती हैं। और अब इसमें हमने जो दाल पीसी थी उसे ऐड करेंगे और इसे हम आटे में अच्छी तरह से मिला लेंगे। हमें इसके अंदर पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है, क्योंकि इस दाल में ना खुद ही इतना मॉइस्चर है कि जो हमारा डो है वो बिना पानी के ही रेडी हो जाएगा। फ्रेंड्स, ये मूंग दाल की मठरी ना खाने में बहुत ही टेस्टी है और हमारी हेल्थ के लिए भी बहुत अच्छी होती है। अब ये हमारा डो रेडी हो चुका है। इसे हम 5 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए रख देंगे। अब एक बाउल में मैंने यहाँ 1.5 चम्मच मैदा ली है और यहाँ पर 1.5 चम्मच से 2 चम्मच हम तेल लेंगे। आप चाहे तो घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। मैदा की सलरी को हमें अच्छे से मिक्स करना है और इसको इस फॉर्म में ही रखना है ताकि हमारी लेयर अच्छी बने। अब हमारा जो डो था उसको हम हाथों से अच्छी तरह से मसल लेंगे और इसके हम 2 लोइयाँ बना लेंगे, मतलब कि इसको 2 भागों में डिवाइड कर लेंगे। लोई बनाने के बाद एक किचन प्लेटफॉर्म पर या चकले पे रखकर थोड़ा सा हम सूखा आटा डालेंगे और इसको हम एक चपाती का शेप देते हुए पतला बेल लेंगे।
ये हमारा बेल के तैयार हो चुका है। ये देखिए, इसकी हमें मोटाई इतनी ही रखनी है। अब जो हमने मैदा का घोल तैयार किया था ना, अब उसको हम अच्छी तरह से इस पर फैला देंगे ताकि जो हमारा लेयर बनाएंगे वो अच्छे से चिपक सके। अब हम दोनों कोनों को पकड़ेंगे और बीच सेंटर में जॉइंट करेंगे, बिल्कुल इस तरह। अब हम साइड के दोनों कॉर्नर्स को भी पकड़ के उठाएंगे और उन दोनों को भी हम बीच सेंटर में जॉइंट कर देंगे और हल्के हाथों से थोड़ा दबा देंगे। और अब अगेन हम इनको अब एक रेक्टेंगल शेप में लंबा बेल लेंगे। ये हमारा बेल के तैयार हो चुका है। इसके ऊपर अगेन हम जो मैदा और तेल का हमने पेस्ट बनाया था उसे लगाएंगे और इसके साइड के कॉर्नर्स को पकड़ेंगे और इसे हाफ फोल्ड कर लेंगे। और इसे अगेन हम अब उसे पकड़ेंगे और इसे अगेन फोल्ड कर लेंगे। मतलब कि ये जो हमारी लेयर है ना, 4 लेयर बन गई है। और इसे हल्के हाथों से हम प्रेस करेंगे और जो साइड के कॉर्नर्स हैं उनको काट के अलग कर देंगे और अपनी जो उंगली के साइज के अकॉर्डिंग हम इसे काट लेंगे। ये देखिए, इसकी कितनी अच्छी लेयर निकली है। इसको हम आधा सेंटीमीटर के करीब काट लेंगे। आप इसका साइज बड़ा या छोटा अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। ये देखिए, हमारी लेयर वाली मठरी की लेयर्स कितनी अच्छी आई है। आप इसको एक के ऊपर भी रख सकते हैं, ये चिपकती नहीं है। ये देखिए, अब हम इन्हें फ्राई करेंगे ना तो इसकी लेयर्स और उभर के आएंगी। यहाँ मैंने एक कढ़ाई में तेल गरम कर लिया है। ये तेल मीडियम हॉट है और इसके अंदर हम एक एक करके अपनी लेयर वाली मठरी ऐड करेंगे। मठरी को ऐड करते वक्त जो हमारा तेल है उसका टेम्परेचर मीडियम हॉट होना चाहिए। अगर ये हाई हॉट होगा तो हमारी मठरी ऊपर से जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। और इसे डालने के बाद हमें 4 से 5 मिनट तक इसको हिलाना नहीं है। 5 मिनट हो चुके हैं। अब हम एक फॉक या स्पून की मदद से इन मठरियों को चला लेंगे, मतलब कि इन्हें पलट लेंगे ताकि हमारी जो मठरी है चारों तरफ से अच्छी से सिक जाए। इन मठरी को हम बीच बीच में पलटते रहेंगे। फ्रेंड्स, ये मठरी ना खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। इसके अंदर आटा और मूंग की दाल है जो हमारी हेल्थ के लिए बहुत ही अच्छा होता है। आप इस मठरी को 1 महीने तक स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब मन करे तब खा सकते हैं। ये देखिए, ये हमारी मठरी तैयार हो चुकी है। ये देखिए, इसकी एक एक लेयर्स आ चुकी है खुल के। अब इसे हम टिश्यू पेपर पे निकाल लेंगे। टिश्यू पेपर से क्या होता है ना, जो एक्स्ट्रा ऑयल होता है वो अब्जॉर्ब हो जाता है। इसी तरह हम अपनी सारी मठरियों को फ्राई कर लेंगे। गेहूं और मूंग दाल की खस्ता करारी।